हलो गाइस तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ अगर आपने भी फेस्बुक पर कोई अकाउंट बनाया है और आप जानना चाहते हैं कि आपने वो अकाउंट मोबाइल नंबर से बनाया था या जीमेल आईडी से बनाया था तो आप किस तरह से पता लगा सकते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ तो गाइस कई बार ऐसा होता है कि कई लोग अपना अकाउंट बना के भूल जाते हैं कि उन्होंने अपना अकाउंट जीमेल आईडी से बनाया था या फोन नंबर से तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से पता लगा सकते हैं कि आपने अपना अकाउंट जो है मोबाइल लंबर से बनाया है या जीमेल आईडी से तो चलेगा इस भटा भट वीडियो को श्टार्ट कर लेते हैं तो गाइस सबसे पहले आपको फेस्बुक एप्लीकेशन को उपन कर लेना है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैंने Facebook आप लिकेशन उपन कर रखा है। इसके बाद guys आपको ऊपर के तरफ three line दिख जाएंगी आपको three line पर क्लिक करना है इसके बाद guys आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा आपको scroll down करके नीचे की तरफ चले आना है यहाँ पर आपको एक option मिल जाएगा settings and privacy का आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद guys आपको दोबारा से settings पर क्लिक करना है इसके बाद guys आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा तो guys यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक option मिल जाएगा see more in account center आपको इस पर क्लिक करना है इसके बाद guys आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस कुल के आ जाएगा तो guys यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तो guys यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर guys आपको एक option मिल जाएगा personal details का आपको इस पहले option पर क्लिक करना है जैसे ही guys आप इस पहले option पर क्लिक करते हैं इसके बाद guys यहाँ पर आपको दिख जाएगा तो सबसे पहले number पर आपको दिख जाएगा contact info यानि कि आपने अपना account mobile number से बनाया था या gmail id से वो यहाँ पर दिख जाएगा उसके बाद आपका birthday दिख जाएगा तो guys यहाँ पर आपको क्लिक करके इस तरह से देख सकते हैं अगर आप कोई mobile number या कोई दूसरी gmail id यहाँ पर add करना चाहते हैं तो नीचे की तरह आपको add new contact का option दिख रहा होगा यहाँ पर क्लिक करके आप कोई भी gmail id या mobile number यहाँ पर add कर सकते हैं तो guys आप इस तरह से पता लगा सकते हैं कि आपका facebook account जो है वो mobile number से बनाया है या आपने gmail id से बनाया है वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को like करते हैं और चैनल पर नहीं तो चैनल को subscribe कर लें ऐसी tips के लिए